सोशल मीडिया पर सुर्खियों में रहने वाले महाराज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री आजकल अपने चमत्कारों के लिए देश में काफी चर्चाओं में रहते हैं और वहीं विदेश से भी काफी भक्त उनसे मिलने आते हैं। वहीं अपने खास कार्यक्रम दिव्य दरबार के जरिए वे लाखों करोड़ों लोगों के दिलों पर राज भी कर रहे हैं और यही वजह है कि उनके भक्तों में दिव्य दरबार को लेकर उत्साह और इंतजार हमेशा रहता है। वैसे अलग अलग शहरों में बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के इस खास कार्यक्रम ने कई रिकॉर्ड भी तोड़े हैं, लेकिन अब इस कार्यक्रम को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि bageshwar dham के खास कार्यक्रम का आयोजन नोएडा में तैयार किया जा रहा है। वहीं आयोजक दावा कर रहे हैं कि बाबा के खास कार्यक्रम में दस से बारह लाख लोग रोज जुटेंगे। साथ ही बाबा के कार्यक्रम को भव्य बनाने के लिए आयोजकों ने बड़े स्तर पर तैयारियां शुरू कर दी है। वैसे पहली बार है जब दस जुलाई को bageshwar baba greater noida पहुंचेंगे। वहीं इस कार्यक्रम की शुरुआत आठ जुलाई को कलश यात्रा से शुरू की जाएगी। बताया जा रहा है कि greater noida के बाद बाबा दिल्ली में अपना दरबार लगाएंगे। वैसे आपको बता दें कि बाबा अब तक मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और बिहार में अपना दरबार लगा चुके हैं। लेकिन वहीं बाबा का ये बिहार में हुआ दिव्य दरबार शुरू होने से पहले ही विवादों में आ गया था। दरअसल बिहार के पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव dhirendra shastri का विरोध कर रहे थे, तो वहीं उनके भाई उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने भी baba bageshwar dham का विरोध किया था और उन्होंने स्पष्ट कर दिया था कि वह bageshwar dham के बाबा यानी धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की कथा सुनने नहीं जाएंगे। साथ ही तेजस्वी का कहना था कि जहां जहां जनता का भला होता है हम बस वहीं जाते हैं। वैसे आपकी क्या राय है धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को लेकर? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। फिलहाल देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें janhit times के साथ।